ओम नमः शिवाय, जय माता दी। आज की इस वीडियो में जानेंगे कुछ महत्वपूर्ण सवाल जो कि करवा चौथ से रिलेटिव हैं, जैसे कि पतिदेव की पूजा कैसे करें, क्या खाकर व्रत खोलें, सास जेठानी पास नहीं है तो सुहाग की सामग्री कैसे और किसे दें, अन्य महत्वपूर्ण सवाल, suhag lene ki प्रक्रिया क्या है या अन्य और महत्वपूर्ण सवाल इस आज वीडियो में है। देर ना करते हुए आरंभ करते हैं। सबसे पहले पतिदेव का पूजन कैसे करना चाहिए। पतिदेव का पूजन जैसे कि इस दिन पति परमेश्वर, उनके लिए ही यह व्रत किया जाता है। आप चंद्रमा को अर्घ्य देने के पश्चात पतिदेव का पूजन छत पर ही कर सकती हैं, चाहे तो जैसे कि छत पर ही अर्घ्य दिया जाता है। ऐसा करने में असंभव हो तो नीचे आप जहाँ पे आपका मंदिर है या देव स्थान है वहाँ पर बैठकर उनको पाटे में बैठकर उनके चरण धुलवाइए और उनके जो चरण के जल हैं उसे आपको अपने सर आँखों पर लगाना है। ऐसा करने में आप असमर्थ हैं तो सरल तरीके से पतिदेव को टीका लगाना है, उनकी आरती उतारनी है, उन्हें मिष्ठान के रूप में कुछ खिलाना है और उनका आशीर्वाद लेना है। आपके लिए वह कुछ उपहार के स्वरूप में लेके आए हैं तो राजी खुशी खुश मन से उसे स्वीकार करना है। उसके पश्चात अगर आपके पतिदेव ने भी आपके लिए व्रत किया है तो वह भी इसी तरह से आपके हाथ से मुँह मीठा खाकर और जल पीकर जो है वह व्रत खोलेंगे। इसके बाद आपको क्या खाकर व्रत करना है, यह भी कई बार व्रत खोलना है, ये कई बार मन में सवाल आता है। आपको विशेष रूप से व्रत जो है आपने जल पी लिया होगा अपने हस्बैंड के हाथ से छत में या नीचे आकर, आपको व्रत अपने पति के हाथ से कुछ खाकर खोलना पड़ता है। तो वह आपको सबसे पहले मीठा खाना पड़ेगा, वह भी प्रसाद के रूप में जो मंदिर में आपने माता गौरी, भगवान शिव शंकर और करवा चौथ माता को चढ़ाया है, उसमें से थोड़ा सा आप मीठा लेंगे और अपने पतिदेव के हाथ से ग्रहण करेंगे। इस तरह से आप अपने व्रत का समापन करेंगे। उसके बाद व्रत खोलेंगे। उसके पश्चात आपको अन्य चीज़ें खानी है। इसके पश्चात ध्यान रखिए प्याज, लहसुन इत्यादि का उस दिन आपको सेवन नहीं करना है। और उससे पहले दिन जब आप व्रत शुरू करने जा रहे हैं, व्रत का अर्थ ही यह होता है कि पूर्ण रूप से शुद्धि हो शरीर का, उस दिन भी आपको प्याज, लहसुन इत्यादि नहीं खाना है। अब सवाल आता है सास जेठानी पास नहीं है तो सुहाग की सामग्री किसे दें। होता क्या है कि हम लोग घर से कई बार दूर रहते हैं और घर पे आगमन भी बहुत दिनों बाद होता है, घर जाना या आना, जेठानी भी दूर रहती है, किसी कारणवश घर से दूर हैं तो वह सुहाग की सामग्री किसे दें, क्या करें। सुहाग की जो सामग्री है वह आप सास के समान जो जिसे आप मानती हैं वह सुहागिन होनी चाहिए। सुहाग का यह व्रत है। जेठानी के समान आप जिसे मानते हैं, अपने आसपास की महिलाएं हैं, वह सुहागिन हो, उन्हें आप प्रणाम करके और बहुत आप चाहें तो भोजन करवा कर उन्हें दूसरे दिन यह सुहाग की सामग्री दे सकते हैं। आप भोजन ना करवा पाएँ तो उनके घर पर आकर उनका आशीर्वाद लेकर उनके घर पर जाकर आप यह जो सामग्री है उन्हें भेंट के रूप में देंगी और आशीर्वाद अवश्य लेंगी। साथ ही यह मन में सवाल आता है कि सुहाग कैसे लेना चाहिए। सुहाग जो है माता गौरा को सिंदूर लगाना है। कई लोग विसर्जन के समय यह करते हैं, कई लोग पूजा के समय पे ही कर सकते हैं। आप चाहें तो पूजा के समय करें, चाहें तो विसर्जन के समय करें। आप माता गौरी को सुहाग अर्पित करेंगे, उससे थोड़ा सा सुहाग जो है अपने आंचल से, जो आपने जो भी पहन रखी चुन्नी ले रखी, उससे थोड़ा सा लेकर सुहाग जो सिंदूर है वह अपने माथे पर लगाएंगे, अपनी मांग भरेंगे। ऐसा करने से अखंड सुहाग की प्राप्ति होती है, ऐसा माना जाता है। साथ ही आपको ध्यान रखने योग्य यह बात है कि किसी भी हालत में इस दिन शारीरिक संबंध नहीं बनाने हैं। शास्त्र कहता है इस ऐसा कार्य करने से व्रत जो है पूर्ण रूप से खंडित हो जाता है और व्रत का फल नहीं मिलता। इस बात का आप ध्यान रखिए, क्या कार्य आपको करने हैं, क्या कार्य नहीं करने हैं। इसके साथ ही दिन में नींद नहीं लेनी है, यह बात ध्यान रखिए। कई जन थक जाते हैं और निद्रा ले लेते हैं। शास्त्र कहते हैं कि निद्रा इस दिन पूर्ण रूप से वर्जित मानी गई है। आपको भगवान का ध्यान, भजन इत्यादि करना है। यह कुछ सवाल थे आपके जो मैंने जवाब दिया है। वीडियो यूजुअल रहा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी, राधे राधे।